लेवाना होटल में हुए अग्निकांड के बाद अब प्रदेश भर में जो बड़ी इमारतें हैं उनमें अग्नि सुरक्षा को लेकर जो मानक हैं, जो इंतजाम हैं, उन्हें लेकर सवाल उठने लगे हैं, उन्हें लेकर चर्चाएं हो रही हैं, उनकी जांच पड़ताल की जा रही है। लेकिन इस समय हम बात करने जा रहे हैं लखनऊ में विधान भवन की, विधान परिषद की, जो उत्तर प्रदेश की हम महापंचायत कहें तो गलत नहीं होगा। और वहां पर हम मौजूद हैं जहां पर खुद मुख्यमंत्री बैठते हैं, नेता विरोधी दल बैठते हैं, जहां पर सभी मंत्री, तमाम जो विपक्षी दल हैं उनके नेता वो बैठते हैं। वहां पर आखिर सुरक्षा के क्या इंतजाम है, आज हम वो आपको दिखा रहे हैं। और सवाल यहां पर भी सुरक्षा मानकों को लेकर उठ रहे हैं। उसके पीछे की वजह क्या है वो हम तस्वीरों से दिखाते हैं। हमारे कैमरा सहयोगी जितेंद्र आपको यहाँ की तस्वीरें दिखा रहे हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये कार्यालय विधान भवन में, जो नेता सदन भी है, और इनके कमरे के सामने की तरफ अब हम आपको लेके चलते हैं, दिखाते हैं कि यहाँ पर ईश्वर ना करे अगर कोई अनहोनी की स्थिति आती है इस विधान भवन में तो यहाँ पर निकासी के क्या रास्ते हैं। उसी में आप देख सकते हैं जब अभी पिछले दिनों विधान भवन का और विधान परिषद का रेनोवेशन किया गया तो सजाने के चक्कर में यहाँ पर तमाम जो रास्ते थे, खिड़कियां थी, उनको बंद भी कर दिया गया। ये आप देख सकते हैं सामने शीशा, लेकिन बिल्डिंग में सामने के शीशे के पीछे की तरफ अगर आप ये देखते हैं, यानी कॉरिडोर के अंदर से ये एक लकड़ी का बहुत ही मजबूत फ्रेम, ईश्वर ना करे अगर कोई अनहोनी की स्थिति हो तो ये एक वैसी ही अड़चन है जिस तरह की लेवाना होटल में देखने को मिली थी, जिस तरह से वहां पर लोहे के रॉड्स देखने को मिले थे, यहां पर हम देख पा रहे हैं लकड़ी के फ्रेम बने हैं। हालांकि जब यहां पर अग्निशमन विभाग जो है सचिवालय का, उसने कुछ आपत्ति जताई तो उसके बाद में यहाँ पर कुछ छोटी खिड़कियां जरूर निकाली गई हैं, लेकिन ये माना जा रहा है कि ये भी बहुत ही पर्याप्त नहीं कही जा सकती। बहुत छोटी-छोटी ये खिड़कियां इस तरह से निकाली गई हैं, इनको भी हम आपको दिखाते हैं। सिर्फ ये पतली-पतली खिड़कियां हैं, लेकिन जो बड़े रास्ते की हम बात करते हैं, यहाँ पर जो खिड़कियां हो सकती थी या फिर इनको सिर्फ शीशे से अगर बंद रखा जाता लेकिन ये लकड़ी के फ्रेम नहीं बनते तो भी ये बेहतर कहा जा सकता था। यहाँ पर अब हम आगे की तरफ चलते हैं। हमने आपको दिखाया नेता सदन यानी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का ये कमरा है, और इससे जब हम पीछे की तरफ देखेंगे तो वहां की भी तस्वीरें आपको दिखाते हैं। तो है नेता विरोधी दल यानी अखिलेश यादव का भी कमरा, जो सामने की तरफ आप गैलरी जहां पर ये खत्म होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि इस समय रेनोवेशन का काम अभी जारी है, उस तरफ भी हम चलते हैं, आपको दिखाते हैं। तो वहां पर नेता विरोधी दल अखिलेश यादव का कमरा है। आगे की तरफ आप देख सकते हैं वहां कुछ और कमरे हैं, वो भी रास्ता वहां पर ब्लॉक है। सबसे कोने में उस जगह पर उनका कमरा जो है वो नजर आता है, उसका दरवाजा। फिलहाल कुछ अलमारियां और कुछ कंस्ट्रक्शन से जुड़ा हुआ सामान यहाँ पर रखा हुआ है। ये देखिए नेता विरोधी दल का जो कार्यालय है, जो उनके निजी सचिव का कमरा है वो यहाँ पर, और इसके ठीक बाद में अगर हम देखें तो अखिलेश यादव का वो कमरा जो बतौर नेता विरोधी दल उनको यहाँ पर मिला हुआ है। थोड़ा सा आड़ में हो गया इस समय, क्योंकि यहाँ पर जो अलमारियां रेनोवेशन की वजह से बाहर निकाली गई, लेकिन ये देखिए उनकी नेम प्लेट जो इस अलमारी के पीछे फिलहाल देखी जा सकती है, वो लगी हुई है। विधानसभा परिसर में, विधान परिषद परिसर में अगर हम बात करते हैं तो फायर एक्सटिंग्विशर्स तो पर्याप्त हैं, उनकी समय समय पर जांच होती है और इसके अलावा जो यहाँ पर बाकी चीजें अग्निशमन से जुड़ी होनी चाहिए वो है। लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल है वो है यहाँ पर निकासी को लेकर, और जो यहाँ पर काम किया गया है वो भी हम आपको बताएं, अधिकतर सारा काम लकड़ी का है, यानी लकड़ी यानी ज्वलनशील। अगर कोई भी ऐसी अनहोनी की स्थिति हो तो लकड़ी बहुत तेजी से आग पकड़ती है, सभी जानते हैं। ऐसे में ये जगह कितनी सुरक्षित है, भवन कितना सुरक्षित है, इसको लेकर सवाल फिलहाल उठने शुरू हो गए हैं। अब देखना ये होगा कि इस माहौल में ये सारे जो मामले अभी हाल में हुए हैं आगजनी से जुड़े, इनके बाद में इस विधान भवन में अग्निशमन की, अग्नि सुरक्षा के मानकों को पूरा करने को लेकर आगे क्या कदम उठाए जाते हैं। कैमरा सहयोगी जितेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।